में वेलकम टू आल इस प्रेजंटेशन में हम एक्जिल कंप्रेसर के बेसिक कंपोनेंट्स देखेंगे तो बेसिक कंपोनेंट्स तो इसके दोई हैं रोटर और स्टेटर रोटर में क्या रहता है moving blades रहती है, stator में fixed blades रहती है rotor जब rotate करता है, तो उसे जब fluid पास होता है तो वो उसकी kinetic energy बढ़ा देता है due to impulse effect और साथ ही साथ rotor में ही fluid का pressure energy भी बढ़ती है due to diffusion effect और जब high kinetic energy से fluid rotor से pass होते हुए stator के तरफ जाता है, तो stator क्या करता है उसने जो kinetic energy gain करी, उसको वापिस से convert कर देता है किसमे? pressure angle में, ठीक, उसके बाद जो stator है, stator से निकल गया, यह तो पहली stage complete हुई अब stator ने क्या किया? kinetic energy को potential energy में तो convert कर दिया अब stator से निकल के उसको क्या जाना है, next stage के moving blade में जाना है तो stator का एक और काम रहता है, वो क्या करता है? साथ-साथ pressure तो बढ़ाता ही है लेकिन exit में वो एक suitable angle प्रोवाइड करता है जिससे वो next row of moving blades में smoothly enter कर सके axial direction में, तो stator का यह भी एक काम रहता है अब जो rotor और stator जो रहते हैं, उन दोनों की जो blade profiles रहती है वो कैसी रहती है? diverging section की रहती है moving या rotor बोल लो इसको या stator, दोनों में blades लगी है अब यह जो blades लगी है, यह कैसी लगी रहती है? diverging section की लगी रहती है देखी, diverging section की हैं यह blades और इस rotor में लगी, rotor घूमने कारण impulse effect कारण velocity बढ़ती है और इस diverging section के कारण उसका pressure भी बढ़ता है, जैसे जैसे पांस होती है और stator में भी जो रहती है, वो कैसी रहती है? diverging section की ही रहती है तो stator में भी जो blades लगी है, यह ऐसे आई फिर यह ऐसे यहां से अपनी air flow कर जाती है फिर यह ऐसे जो यहां पिसके बाद जो लगी होगी यह ऐसे तो यह यहां से इसके diverging section से निकल चली गए तो इस तरह से उनका जो cross section रहता है, rotor blades और stator blades का वो किस तरह का रहता है? diffuser section का रहेगा जिससे 7-7 pressure energy भी increase करती रहे यह तो first stage हो गई, first stage में आप देख रहे हैं कि direct जो air है वो किस पर strike कर रही है? rotor के blades पे लेकिन कभी-कभी क्या होता है? first stage के पहले भी हमें क्या लगा देते है? इनलेट गाइड वेंज, IGV, इनलेट गाइड वेंज, first stage के पहले in the upstream of the first rotor, first rotor के पहले upstream side में एक इनलेट गाइड वेंज कभी-कभी लगा देते हैं एक additional row of stator जिसे कहा जाता है इसका काम क्या रहता है? जो air आ रही है उसको axially approach करवाए कहां पे first row of rotor blades में to meet the design requirements design की requirement होगी design तो axially के काराण axially entry के हिसाब से ही design हुआ है तो अगर कुछ non-axial या थोड़ा से deflected air entry ले रही है तो guide van से गुजरते हुए जब निगलेगी तो फिर axially entry ही लेगी किसमे first row of rotor blades में clear उसके बाद per stage जो pressure ratio होता है वो क्या होता है? 1.2 to 1.5 होता है हमने आपको बताया क्यों? क्योंकि इसमें u2 square minus u1 square upon 2 वाला component present नहीं रहता क्यों? क्योंकि इसमें u1 is equal to u2 रहता है अभी समझेंगे कैसे देखते हैं कैसे तो suppose करिए यह आपका hub है और इसके उपर आपकी blades लटकिए attached है alternate यह आपकी moving blade MB moving blades जो रहती है वो hub से attached रहती है या rotor से attached रहती है यह rotate करता है और जो fixed blades रहती है वो किससे? casing से attached रहती है यह आपकी fixed blade इसके बाद यह फिर से moving blade यह फिर से आपकी fixed blade moving blade और यह यहां से fixed blade देख सकते हैं constructional details कैसी है जो hub है यह rotor है उससे moving blade attached है और जो casing है उससे कौन से blade attached है आपकी fixed blade attached है थोड़ा सा और ध्यान के देखते हैं यह रही यह जो है very similar to kaplan turbine जो आपन ने third unit में पड़ी water turbine बहुत ही similar रहती kaplan से यह इसका rotor हो गया hub जिसे कह सकते है यहां पे आपकी first row of moving blade attached है ठीक फिर यह casing से आपकी first row of fixed plate फिर यह आपकी rotor से third row of moving blade यह casing से आपकी second row of fixed blade फिर फिर rotor से आपकी third row of moving blade और casing से आपकी third row of fixed blade अप अप अब इसमें देखने वाली बात यह है कि जो height of blades है height of blade is decreasing from inlet to outlet air जो आई वह यहां से inlet आई अपकी पूरी inlet से outlet तक और यहां से air ऐसे आपकी निकल रही तो inlet से outlet तक में देखें क्यों कैसे constant रहेगी mass flow rate अपने को पता है velocity of flow remains constant ठीक उसके बाद क्या होगा mass flow rate जिससे क्या रहेगा constant रहेगा mass flow rate अपने को पता है rho a v means velocity of flow अब आंगे जैसे जैसे बढ़ेगी तो क्या होगा density बढ़ेगी कि pressure बढ़ा रहा है और आंगे जैसे बढ़ेगी तो वैसे वैसे एरिया क्या हो रहा है decrease हो रहा है और velocity of flow constant तो mass flow rate भी क्या रहेगा constant रहेगा clear अब आपको axial flow compressor यदि imagine करना है तो आप ceiling fans देख सकते है ceiling fans कैसे ceiling fans तो सभी ने देखे होंगे कैसे लगे रहते हैं उसमें और यह ऐसे ऐसे घूमता रहता है अपना और air यहां से इसमें strike कर रही है तो जो ceiling fans आपन देखते हैं अपने ceiling पर लग रहते हैं उसमें blades उसके hub में लगी रहती है और air उसके ऊपर से आते नीचे आपके axial entry रहती है और exit लेती है और आपको लगती है के लिए आप ceiling fan का example ले सकते हैं जिसमें ceiling fan के तरह यह अपना rotor इसमे blades लगी है यहां से आ रही है और यह भुमा रहा है उसके energy बढ़ा रहा है और एक एक रोज से यह pass out हो रही है फिर देखते हैं इसमे mass flow rate area of flow कैसे निकालते हैं और देखते हैं कि यह आपकी क्या हो गई यहां से लेकर यहां तक inlet diameter क्या हो गई inlet diameter और यहां से लेकर यहां तक आपकी क्या हो गई tip diameter या exit diameter इसको tip diameter कहेंगे और यहां से यहां तक कि यह distance हो गई यह क्या हो गई blade height तो इसमें mass flow rate कैसे हो रहा है इसी क्याराउंग mass flow rate हो रहा है तो area कितना मिल रहा है अपने को area अगर इसकी हम mean डाया निकालने तो मीन डाया कितनी निकलेगी dt प्लस dh अपॉन 2 यह क्या हो गया मीन डाया मतलब यह इसके मांदों यह आपकी कितनी आगई मीन डाया आगई मीन डाया तो πाई d into h से मल्टिप्लाइ कर दे हाइट से तो आपने हो क्या मिल जाएगा area of flow तो m dot कितना होता है अपना m dot होता है अपना row a v तो रो आपने जान लिए area कितना हो जाएगा पाई dm circumference इसकी पूरी कावार होई और इसके साथ साथ जो इसकी blade height है h v velocity of flow या एक तरीके से mass flow rate आपने लोग और calculate कर सकते है जो की है row पाई बाई 4 ये वाली डाया कितनी हो जाएगी अपनी cross section है दिए आपन लोग देखें इसका तो cross section की dt minus dh upon 2 ये क्या हो जाएगा आपका h तो पाई बाई 4 dt square minus dh का square into row vf पाई बाई 4 dt का square minus df square तो यहां से अपनी ये पुरा cross section area अपने को मिल जाएगा जिससे की वो flow हो रहा है very similar to kaplan turbine जैसा कि आपने देखा था kaplan वाले में अब इसमें देखते हैं कि pressure और velocity का जो changes है वो कैसे कैसे होते हैं moving blade और fixed blade में तो यह माल लीजिए moving blade यह fixed blade यह moving blade यह fixed blade moving blade, fixed blade, moving blade, fixed blade and so on तो pressure जो रहेगा वो क्या होगा यह बीच पर divide कर लेते हैं एक जैके pressure pressure जो रहेगा moving blade में इंक्रीज करेगा fixed में इंक्रीज करेगा फिर moving में इंक्रीज करेगा फिर fixed में इंक्रीज करेगा आपको पता है velocity जो रहेगी moving blade में तो increase कर गई velocity fixed blade में क्या हुआ जो velocity मिली उसी velocity को आपने किसमें convert कर दे pressure में फिर moving blade में आए तो velocity increase हो गई फिर fixed blade में जो velocity मिली इसको convert कर दी pressure में तो इस तरह से velocity diagram आपका रहता है velocity diagram नहीं pressure और velocity का variation in moving and fixed blade आप देख सकते हैं so एक चीज और इसमें देखने वाली बात है कि जो decreasing height है blade की उसे कारण से जो thrust generate होता है axial thrust वो neutralize जाता है क्योंकि mass flow rate अपने को constant मिल जाता है इस तरीके से फिर अपने को पता है इसमें velocity of flow आपने constant लेते हैं इस सारे parameters मैं आपको यहीं फिर clear कर दे रहा हूं जिससे numerical करने में आपको कोई भी दिकत ना हो ठीक तो I hope आपको axial compressors के basic components clear हूए होंगे thanks for paying your attention आपको के लाच जा हो क्योंकि प्याची अचर में क्योंकि आपको अपको नपको प्लोब आपको तो झाल झाल